नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका pregnancy life and you channel में। pregnancy का सातवां महीना यानी कि आपका अंतिम ट्राइमेस्टर की शुरुआत। तो सातवें महीने की बात करें तो 25 से लेके 28वें हफ्ते का समय हम सातवें महीने में इंक्लूड करते हैं और इस सातवें महीने के अंदर बच्चा काफ़ी अच्छी तरीके से विकसित हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि बच्चा सातवें महीने तक कितना विकसित हो चुका होता है, उसका वेट क्या होता है, उसके मूवमेंट्स के ऊपर हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गर्भावस्था के सातवें महीने तक आते आते आपका भी वजन काफ़ी हद तक बढ़ चुका होता है। तो तकरीबन आपका रफली पाँच किलो तक वजन बढ़ जाना चाहिए। इस समय तक बच्चे का वजन भी एक किलो के आसपास हो चुका होता है और अप्रॉक्सीमेटली अगर इतना आपका बच्चे का वजन हो गया है तो इसका मतलब है कि उसका विकास काफ़ी अच्छी तरीके से चल रहा है। बच्चे की लंबाई 14 से लेके 15 इंच के बराबर हो सकती है। तो सातवां महीना जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा तो आपको बच्चे के अंदर ये चेंजेस देखने को मिलते हैं। इस समय तक बच्चा बाहर से आने वाली आवाज़ों को भी सुन रहा होता है और अपने हिसाब से रिस्पॉन्ड भी कर रहा होता है। बच्चा अपनी आंखों के मूवमेंट्स भी अच्छी खासी कर रहा होता है, वो आंखें खोल सकता है, बंद कर सकता है, क्योंकि इस समय तक बच्चे की पलकें और उसकी भौं पूर्ण रूप से बन चुकी होती है। तो एक किलो के करीब बच्चे का वजन हो चुका होता है और बच्चा तकरीबन सेवेंटी परसेंट तो विकसित हो ही चुका होता है। सातवें महीने के बाद बच्चे का वजन बहुत तेजी से बढ़ना शुरू हो जाता है। सातवें महीने में आप बच्चे की सबसे ज्यादा गतिविधियां भी महसूस कर पाएंगी, क्योंकि इस समय बच्चे का वजन बहुत ज़्यादा भी नहीं होता है और बहुत कम भी नहीं होता है। इसका मतलब ये है कि यूट्रस में काफ़ी अच्छी स्पेस होती है बच्चे के लिए इधर उधर घूमने के लिए, और इस समय तक बच्चे के पास ताकत भी बहुत होती है। तो आपको जो सबसे बढ़िया, सबसे स्ट्रांग मूवमेंट्स महसूस होंगी वो आपको सातवें महीने में ही महसूस होंगी। उसके बाद धीरे धीरे करके जैसे ही आपका आठवां महीना लगता है, आठवें महीने के आप मिडल में पहुंचते हैं तो बच्चा उस समय तक और विकसित हो चुका होता है और अपनी पोजीशंस भी चेंज कर चुका होता है। तो धीरे धीरे करके अब नौ महीने तक जाते जाते बच्चे के मूवमेंट्स कम होती जाएंगी। तो सातवें महीने में अगर आप हैं तो आप सुनिश्चित कर लें कि बच्चा आपको एक घंटे में कम से कम सात से लेकर आठ बार तो मूवमेंट्स दे रहा है। वो मूवमेंट्स किसी भी फॉर्म में हो सकती है। बच्चा कभी अंगड़ाई लेगा, कभी आपको लाते मारेगा, कभी अपने हाथ पैरों को फैला लेगा, तो आपका उस समय पे पेट जो है और टाइट हो जाता है और आपको हल्का सा दर्द भी महसूस हो सकता है। इस तरीके के मूवमेंट्स को आप अपने पेट के ऊपर से भी देख पाती हैं, क्योंकि जो पेट की त्वचा होती है, जब बच्चा अंगड़ाई लेगा या अपने हाथ पैर को फैलाएगा तो वहां से जो त्वचा होती है वो थोड़ी सी खिंची हुई दिखती है या फिर थोड़ी सी प्रोजेक्टेड हुई भी दिखती है। तो इस समय तक बच्चे के मूवमेंट्स हैं वो काफ़ी स्ट्रांग हो चुकी होती हैं और वो पेट के बाहर से भी आसानी से देखी जा सकती है कि बच्चा गर्भ के अंदर मूव कर रहा है। अगर बच्चा काफ़ी देर तक कोई मूवमेंट्स नहीं कर रहा है और आपने अपनी तरफ से कोशिश भी कर ली बच्चे को जगाने की, जिसके लिए आप ठंडा पानी पी सकते हैं, गर्म पानी पी सकते हैं, थोड़े से खाने में चेंज कर सकते हैं, अपने पेट की तरफ को तेज आवाज लेके जाएं, कंपन पैदा करें, तो ये हो सकता है कि बच्चा सो रहा हो और इसलिए आपको मूवमेंट्स ना दे रहा हो, लेकिन इस तरह की गतिविधियां करके आप बच्चे को डिस्टर्ब कर सकती हैं और उसकी नींद को तोड़ सकती हैं। लेकिन ये आपको तभी करना है जब आपको लगता है कि बच्चा बहुत देर से मूवमेंट नहीं दे रहा है। इसके बाद भी अगर बच्चा मूवमेंट नहीं देता है तो आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए और वो फिर डायग्नोस करेंगे कि आखिरकार आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें। चैनल में पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।
बेल आइकन दबाएं और आने वाले ऑप्शंस में से ऑल को सेलेक्ट करें ताकि आप हमारे चैनल का कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।